जो कुछ हो रहा है और जिस तरह से खब्रें आ रहे हैं कि आशू गैस और उससे पहले किसानों को रोकने के लिए आंदूरों को खतम करने के लिए कीलों से लेकर के नजाने क्या-क्या दिवाले तक खड़ी की गई और प्रसासन के माध्यम से जो सरकार कर सकती थी वो सरकार कर रही है दिल्ली की सरकार जानबुझ करके किसानों के आबास दवाना चाहती है ये वही सरकार के लोग हैं जिन्होंने किसान को कहा कि उनकी आय दोगुनी हो जाएगी फसल की कीमत मिलेगी MSP लागू करेंगे कुछ बरसों पहले हमने और आपने देखा किसान आकर के धरने पे बैठ गए 800 से ज़्यादा किसानों की आत्म हत्या होई या हत्या हो गई, जान चली गई लेकिन उसके वावजूदी सरकार किसानों को MSP देने के लिए तयार नहीं है तो जो सरकार किसानों के नाम पर बोट लेना चाहती हो जो सरकार स्वामी नाथन जी को भारत रतन दे रही हो जो सरकार किसानों के नेता चौई चंसिंग जी को सम्मान दे रही हो भारत रतन आखिर कार किसान को MSP क्यों नहीं या MSP देना नहीं चाहती सरकार बड़े लोगों से मिली हुई है सरकार जो लोग मुनाफ़ा कमाना चाहते हैं उनसे सरकार मिली हुई है और उसी का परणाम यह है कि किसान की आवाज दवाने के लिए लगासता सकार इसी तरह का ब्युहार कर दिये किसानों के साथ आने वाले चुनाओं में जो 2024 को होने जा रहा है देश की जंता भारती जंता पार्टी को हटा देगी झाल है